हेलो दोस्त, welcome to my channel. आपका ज्वाइनिंग कब होगा ये आज आपको पता चलने वाला है। देखिए इसमें जितना भी जोन है सभी जोन का इसमें ज्वाइनिंग डेट दिया गया है और इसमें ज्वाइनिंग डेट ही नहीं है बल्कि कितना वैकेंसी है, कब आपका सीबीटी हुआ था, कब आपका पीटी हुआ था और कब आपका पैनल आएगा, कब आपका डीबी हुआ था और कब डीबी खत्म होगा, सारा डेट इसमें दिया गया है और सारा कुछ इसमें पूरा डिटेल से दिया गया है। तो इसलिए वीडियो को अंत तक देखना है क्योंकि वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं, देखते हैं कि इसमें क्या क्या लिखा हुआ है। Timeline for empanelment and appointment of level one candidates. तो सबसे पहले देखिए लिखा हुआ है यहाँ पे C R zonal railway vacancy notified इतना दिया हुआ है। देखिए यहाँ वैकेंसी नोटिफाइड दिया हुआ है और शॉर्ट लिस्टिंग फिर ये पीईटी दिया हुआ है इकतीस दिसंबर दो हज़ार दस। और सेंट्रल railway जो मुंबई है उसका है ये सब। और पीटी स्टार्ट डेट देखिए दिया हुआ है पंद्रह जनवरी दो हज़ार तेईस को। इसमें total number of candidates of PT जो है थ्री टाइम्स वैकेंसी था, मतलब जितना वैकेंसी है उससे तीन गुना सिलेक्टेड किया था, तो टोटल अट्ठाईस हज़ार पैंतीस को सिलेक्शन किया गया था। और number of days for PET मतलब एक दिन में चार सौ आदमी का पीईटी हो रहा था, तो टोटल सात दिन यहाँ पे चला था। और देखिए target date of completion of PT मतलब जो कंप्लीट किया गया पीईटी वो इकतीस जनवरी दो हज़ार तेईस को कंप्लीट कर लिया गया। अब देखिए result of PET and shortlisting for DV and medical, तो जो शॉर्टलिस्टिंग किया गया डीवी मेडिकल के लिए वो सेंट्रल railway मुंबई का ये आठ फरवरी दो हज़ार तेईस को कंप्लीट किया गया शॉर्टलिस्टिंग। और डीवी एंड मेडिकल जो स्टार्ट हुआ था वो देखिए तेईस फरवरी दो हज़ार तेईस को स्टार्ट हुआ था मुंबई का। और number of candidates to DV and medical equal to number of vacancy, मतलब जितना इसमें वैकेंसी है उतना है। देखिए यहाँ पे देखिए नौ हज़ार तीन सौ पैंतालीस वैकेंसी है, तो यहाँ पे भी नौ हज़ार तीन सौ पैंतालीस वैकेंसी ही मतलब कैंडिडेट्स को बुलाया गया है। अब देखिए number of days of DV and medical per day, मतलब कि उन्नीस दिन में टोटल डीवी कंप्लीट करेगा और टोटल पाँच सौ एक, एक दिन में टोटल पाँच सौ आदमी का डीवी हो रहा है। अब देखिए यहाँ पे target date of completion of DV and medical, मतलब टारगेट लिया गया कब कंप्लीट करने का, तो पंद्रह मार्च दो हज़ार तेईस को। अब देखिए empanelment and issue of call letter, तो इकतीस मार्च, इकतीस मार्च को यहाँ आप देख सकते हैं, इकतीस मार्च को जो है इम्पेनलमेंट उसका जारी होगा। अपॉइंटमेंट ऑर्डर्स का नहीं मतलब सेंट्रल railway मुंबई का जो ज्वाइनिंग होगा वो पंद्रह अप्रैल दो हज़ार तेईस को ज्वाइनिंग होगा। तो अब देखते हैं, अब आगे देखते हैं दूसरा जोन का। सभी अगर सभी जोन का हम बताएंगे पूरा डिटेल से तो वीडियो पूरा लंबा हो जाएगा, इसलिए हम खाली ज्वाइनिंग डेट और पैनलमेंट डेट और डीवी कब कंप्लीट होगा ये सब बता देते हैं, कितना वैकेंसी था ये भी बता देंगे। तो चलिए देखते हैं east coast east central railway. देखिए ईस्ट सेंट्रल railway का वैकेंसी कितना है तो पैंतीस सौ तिरसठ है और शॉर्ट लिस्टिंग हुआ था इकतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस को। अब यहाँ देखते हैं डीवी स्टार्ट हो गया था इसका पंद्रह फरवरी को और इसका टारगेट डेट ऑफ कंप्लीशन था पच्चीस फरवरी को टारगेट लिया गया था डीवी कंप्लीट करने का। पैनल आएगा इसका पंद्रह मार्च दो हज़ार तेईस को आएगा और ज्वाइनिंग होगा इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस को। अब देखते हैं ईस्ट कोस्ट railway भुवनेश्वर, इसमें टोटल पच्चीस सौ पचपन वैकेंसी था और इसका डीवी जो स्टार्ट हुआ था एक फरवरी को डीवी स्टार्ट हुआ था, डीवी कंप्लीट हुआ होगा इसका पंद्रह फरवरी को और इसका ज्वाइनिंग हो जाएगा पंद्रह मार्च को, पैनल आएगा पच्चीस फरवरी को। अब आगे देखते हैं ईस्टर्न railway कोलकाता का दस हज़ार आठ सौ तिहत्तर वैकेंसी था और इसका जो डीवी स्टार्ट हुआ था वो हो गया था आठ फरवरी को हो गया था और डीवी जो स्टार्ट हुआ था, शॉर्ट लिस्टिंग किया था आठ फरवरी को, स्टार्ट हुआ डीवी स्टार्ट हुआ था तेईस फरवरी को और ख़त्म होगा पंद्रह मार्च को। टोटल बाईस दिन इसका डीवी चलेगा क्योंकि वैकेंसी भी बहुत ज़्यादा है। और अपॉइंटमेंट ऑर्डर्स मतलब ज्वाइनिंग जो होगा इसका पंद्रह अप्रैल को होगा, एक महीना के बाद, इकतीस मार्च को पैनल आएगा। अब देखिए N C R north north central railway, जिसमें चा, चार हज़ार सात सौ तीस वैकेंसी है। इसका जो डीवी स्टार्ट हुआ था एक फरवरी को हुआ था और ख़त्म जो होगा वो पंद्रह फरवरी को ख़त्म होगा। और इसका जो पच्चीस फरवरी को डीवी इसका ख़त्म होगा, सॉरी पच्चीस फरवरी को इसका डीवी ख़त्म होगा, पंद्रह फरवरी डीवी स्टार्ट हुआ था। और ये इसका जो पैनल आएगा पंद्रह मार्च को आएगा और अपॉइंटमेंट और ज्वाइनिंग होगा इसका इकतीस मार्च को। उसी तरह देखिए नॉर्थ ईस्टर्न railway चार हज़ार दो वैकेंसी है, इसमें डीवी में शॉर्ट लिस्टिंग हुई एक फरवरी को किया गया था और मेडिकल स्टार्ट हुआ, डीवी मेडिकल स्टार्ट हो गया था पंद्रह फरवरी को, खत्म हो जाएगा पच्चीस फरवरी को और पंद्रह मार्च को इसका भी पैनल जारी होगा और इकतीस मार्च को इसका भी ज्वाइनिंग होगा। तो देखिए किसका किसका जो है पंद्रह मार्च को डीवी खत्म होगा और इकतीस मार्च को ज्वाइनिंग होगा। तो देखिए पंद्रह मार्च को उसका पैनल आएगा और इकतीस मार्च को ज्वाइनिंग होगा। देखिए north eastern railway, north western railway, north frontier railway, ये सब का जो है पंद्रह मार्च तक में हो जाएगा, पैनल आ जाएगा और इकतीस मार्च को इसका ज्वाइनिंग हो जाएगा। अब देखते हैं आगे, देखिए अब नीचे में देखते हैं साउथ ईस्टर्न railway चार हज़ार नौ सौ चौदह वैकेंसी है। साउथ ईस्टर्न railway कोलकाता जो रांची जोन आता है, इसमें डीवी जो शॉर्ट लिस्टिंग किया था एक फरवरी को और डीवी स्टार्ट हुआ था पंद्रह फरवरी को और अट्ठाईस फरवरी को इसका डीवी खत्म हो जाएगा और पंद्रह मार्च को जो पैनल आएगा और इकतीस मार्च को ज्वाइनिंग मिल जाएगा। तो अब आगे देखते हैं south western railway, south western railway में क्या है, सात हज़ार एक सौ सड़सठ वैकेंसी है टोटल। और इसका देखिए एक फरवरी को इसका शॉर्ट लिस्टिंग किया गया था, इसका भी पंद्रह फरवरी को डीवी स्टार्ट हुआ था और इसका लेकिन पाँच मार्च को डीवी खत्म होगा और पच्चीस मार्च को पैनल आएगा, अब पंद्रह अप्रैल को ज्वाइनिंग हो जाएगा। अब साउथ वेस्टर्न railway का देखते हैं, साउथ वेस्टर्न railway का तो हम भी देखें और साउथ railway का देखते हैं चेन्नई नौ हज़ार पाँच सौ उनासी इसमें वैकेंसी है और इसका तेईस फरवरी को डीवी स्टार्ट हुआ था और पंद्रह मार्च को ख़त्म होगा, इकतीस मार्च को पैनल आएगा और पंद्रह अप्रैल को जो है इसका ज्वाइनिंग हो जाएगा। अब देखते हैं वेस्ट सेंट्रल railway चार हज़ार उन्नीस इसमें वैकेंसी था और इसमें पंद्रह फरवरी को जो है इसका डीवी स्टार्ट हुआ था और पच्चीस फरवरी को डीवी खत्म हुआ था, पंद्रह मार्च को इसका पैनल आएगा, इकतीस मार्च को ज्वाइनिंग हो जाएगा। अब वेस्टर्न railway का देखिए दस हज़ार सात सौ तिहत्तर वैकेंसी है, इसमें देखिए तेईस फरवरी को इसका स्टार्ट हुआ था डीवी और पंद्रह मार्च को डीवी खत्म हुआ था, इकतीस मार्च को जो है पैनल आया था, पंद्रह अप्रैल को जो है ज्वाइनिंग हुआ था। तो टोटल देखते हैं एक लाख तीन हज़ार सात सौ उनहत्तर वैकेंसी है। और देखिए अपॉइंटमेंट ऑर्डर्स इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस को है और बाय पंद्रह अप्रैल दो हज़ार तेईस को, मतलब इकतीस मार्च और पंद्रह अप्रैल तक में पूरा ज्वाइनिंग हो जाएगा। इकतीस मार्च तक में तैंतीस हज़ार पाँच सौ नब्बे का ज्वाइनिंग होगा और पाँच सौ नब्बे का ज्वाइनिंग होगा और पंद्रह अप्रैल जो है इसमें सत्तर सौ एक सौ उनासी का ज्वाइनिंग होगा। तो टोटल इतना ज्वाइनिंग होगा आपको। तो यही सब है। तो इसमें पूरा हम सभी जोन का बता दिए हैं डिटेल से किस किस जोन का आ, कब डीबी होने वाला है, कब मेडिकल होने वाला है। तो अगर आपका इसका इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में यहीं तक रखते हैं और आगे आपको जैसा भी वीडियो लगे तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा और लाइक कीजिएगा।